मध्य प्रदेश में कई दिनों से लगातार बारिश शुरू है, जिसका असर महाराष्ट्र से सटे कई क्षेत्र पर हो रहा है। इसी के मद्देनजर शनिवार को पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले महाराष्ट्र सरकार से निरीक्षण और नुकसान भरपाई की मांग की है। साथ ही कहा कि इस परिस्थिति का जायजा स्वयं जिलाधिकारी को लेना चाहिए। मध्य प्रदेश के तोतलाडोह और पेंच डैम भारी बारिश के कारण यह डैम ओवरफ्लो हो चुके हैं। इसका असर महाराष्ट्र के सावनेर, कामठी, रामटेक, पारशिवनी, मौदा और अन्य इलाकों को हो रहा है। बारिश का पानी घरों में घुसने और खेतों में घुसने से किसानों का भारी नुकसान हुआ है। इसी का जायजा लेने के बाद बावनकुले ने मांग की कि किसानों के नुकसान भरपाई जल्द से जल्द की जानी चाहिए। साथ ही ड्रोन की सहायता से परिस्थिति और स्थिति का जायजा लेना चाहिए, ऐसी भी मांग बावनकुले इन्होंने की है। उन्होंने कहा कि जिलाधिकारी ने स्वयं जाकर स्थिति का निरीक्षण करे और उचित कदम उठाए ताकि किसानों और अन्य लोगों को इसे जल्द से जल्द निजात मिले। INBCN News के लिए दीपिका धनेश्वर की रिपोर्ट।
मध्य प्रदेशमध्ये मोठ्या प्रमाणावर पाऊस आल्यामुळं पेंच तोतलाडोह धरण ओव्हरफ्लो झाल्यामुळं आज nagpur जिल्ह्यातल्या सावनेर, पारशिवनी, कामठी, मौदा, रामटेक या तालुक्यामध्ये हजारो घरामध्ये पाणी घुसलं आहे. शेकडो पिकाच्या जमिनीत पाणी गेलं आहे. महाराष्ट्र सरकारने तातडीनं या हजारो घराचं सर्वेक्षण केलं पाहिजे, त्यांना घराची नुकसान भरपाई दिली पाहिजे, शेतकऱ्याला त्यांच्या शेतीची नुकसान भरपाई दिली पाहिजे. कलेक्टर यांनी स्वतः सर्व गावामध्ये व्हिजिट केली पाहिजे आणि ड्रोनच्या माध्यमातून काही गावात लोक अटकलेले आहेत, बोटीनं त्यांना बाहेर काढलं पाहिजे. प्रशासनाने पूर्ण शक्तीने या पूरग्रस्त लोकांच्या मागे उभं राहिलं पाहिजे, अशी मागणी महाराष्ट्र सरकारला आम्ही करतो आहे.